हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने कोई ख़बर लेकर नहीं आया हूं, कोई न्यूज़ मैं आप लोगों को नहीं बताने वाला हूं, बल्कि आज पहली बार मैं उस मुद्दे पर आप लोगों से अपना पॉइंट ऑफ व्यू शेयर करने की कोशिश कर रहा हूं जो कि इस वक्त हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काफ़ी सुर्खियां बटोर रही है। और इस मुद्दे पर मुझसे कई लोगों ने ये सवाल भी पूछा था कि भैया हर इंसान इस मुद्दे पर अपना विचार प्रकट कर रहा है, आपने अभी तक इस मुद्दे पर कुछ क्यों नहीं बोला। तो दोस्तों, मैं अपने उन मित्रों को ये बात कहना चाहूँगा कि मैं ऐसे मुद्दों से खुद को दूर रखने की कोशिश करता हूँ, मैं ऐसे टॉपिक, टॉपिक्स पर बात करना पसंद नहीं करता हूँ। लेकिन आप लोगों के बातों को सुनने के बाद, आप लोगों के विचार को सुनने के बाद मुझे ऐसा लगा कि भैया मुझे इस मुद्दे पर कुछ कहना चाहिए और जो मुझे सही लग रहा है वही बात आप लोगों से कहनी चाहिए। तो अब आप सोच रहे होंगे कि मैं किस मुद्दे की बात कर रहा हूँ। तो दोस्तों, मैं उस मुद्दे की बात कर रहा हूँ जो कि भैया इस वक्त बॉलीवुड के किंग खान यानी कि शाहरुख खान की आने वाली मच अवेटेड फिल्म पठान के सॉन्ग यानी कि बेशर्म रंग के साथ जुड़ा हुआ है। दोस्तों, आप लोगों को याद ही होगा कि जब बेशर्म रंग यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे लॉन्च किया गया था और इस सॉन्ग को जब मैंने देखा था और इस सॉन्ग के रिएक्शन को जब मैंने आप लोगों के सामने रखा था, तो इस सॉन्ग को देखते ही मैंने जो सबसे पहली बात अपने रिएक्शन में, अपने रिव्यू में आप लोगों से कही थी, वो बात ये थी कि भाई इस सॉन्ग के बोल बहुत ही प्यारे हैं, इसका म्यूज़िक बहुत ही अच्छा है, इसका कंपोजिशन बहुत अच्छा है, इसकी गायकी बहुत ही शानदार है। यानी कि भैया ये सारे सेगमेंट इस गाने के बहुत बेहतरीन थे। इस गाने का जो सबसे कमज़ोर और सबसे वाहियात सेगमेंट मुझे लगा था वो लगा था इस सॉन्ग का पिक्चराइजेशन। तो भैया उस वक्त कई लोगों ने अपने कमेंट के माध्यम से मुझे ये बात समझाने की कोशिश की थी कि भैया थोड़ा सा माइंड ब्रॉड कर लो, थोड़ा सा आगे बढ़ो, देखो दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, तुम अभी भी वही ढकियानुसी विचारों के इर्द गिर्द घूमते हो। तो मैं अपने उन मित्रों से ये बात कहना चाहता हूँ कि भैया हो सकता है कि दुनिया काफ़ी आगे बढ़ गई है, दुनिया चाँद पर पहुँच गई है, लोग, कुछ लोग ब्रॉड माइंडेड हो गए हैं, समय आगे बढ़ रहा है, कुछ लोग समय के साथ आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया ही उस ब्रॉड माइंड के साथ में चाँद पर पहुँच गई है, समय के साथ आगे बढ़ गई है। यानी भैया आज भी हमारे देश में ऐसे कई सारे परिवार हैं, ऐसे कई सारे लोग हैं जो कि अपनी सभ्यता, अपनी संस्कृति का सम्मान करते हैं और वो चाहते हैं कि भाई हमारी जो सभ्यता है, हमारी जो संस्कृति है, उसी को ही हमारी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की जो फिल्में हैं वो आगे बढ़ाएं। और जब ऐसे गाने आते हैं इस तरह के पिक्चराइजेशन के माध्यम से, तो ये लोग इस गाने को पसंद नहीं करते हैं। और भाई ऐसा तो नहीं है कि पठान का ये सॉन्ग केवल भैया बड़े लोगों को ही ध्यान में रखकर बनाया गया है, ब्रॉड लोगों को ही ध्यान में रखकर बनाया गया है। ऐसा तो नहीं है कि पठान को केवल भैया ब्रॉड माइंडेड लोग ही देखने जाएंगे, चांद पर जाने वाले लोग देखने जाएंगे। भैया इस फिल्म को हर तबके का इंसान देखने जाएगा ना। तो भाई सभी का ध्यान रखना चाहिए था कि नहीं इस गाने में। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था भैया, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि भैया गाना ऐसा होना चाहिए था जो कि हर इंसान को अच्छा लगे, हर समुदाय को अच्छा लगे, सब इसको पसंद करें। ऐसा नहीं है कि भैया केवल आप एक ही कम्युनिटी को ध्यान में रखकर, एक ही तरह के लोगों को ध्यान में रखकर आप गाना बना दें। तो आप डिस्क्लेमर डाल दो ना कि भैया ये फिल्म केवल इन्हीं लोगों के लिए है, बाकी लोगों के लिए नहीं है। तो भाई इस गाने पर जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था वो ये था। अब इस गाने को लेकर एक कंट्रोवर्सी इस वक्त हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काफ़ी वायरल है कि भैया इस गाने में दीपिका पादुकोण ने जो कॉस्ट्यूम पहना है वो कॉस्ट्यूम उनको जानबूझकर पहनाया गया है एक समुदाय को हर्ट करने के लिए। एक समुदाय को हर्ट करने के लिए ये कॉस्ट्यूम पहनाया गया है ताकि वो समुदाय जो है वो इस गाने से हर्ट हो और वो खुद को काफ़ी नीचा फील करे। तो भाई यहाँ पर मेरा जो क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि भैया दीपिका पादुकोण के इस कपड़े को पहनने की वजह से, यानी कि इस कलर के कपड़े को पहनने की वजह से हमारा समुदाय डाउनफॉल नहीं होगा। हम उनके इस गाने की वजह से पिछड़ नहीं जाएंगे या फिर हमारा कोई उपहास नहीं उड़ा सकता है। कोई भी समुदाय किसी के कलर की वजह से, मतलब किसी के द्वारा कोई ऐसा कपड़ा पहन लिया जाए जिसका कलर किसी धर्म समुदाय इसके साथ जुड़ा हुआ है, तो उसकी वजह से वो समुदाय पिछड़ नहीं जाएगा। ये मुद्दा अभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर काफ़ी वायरल हो रखा है। और यहाँ पर मैं कुछ गाने याद दिलाना चाहूँगा कुछ लोगों को जिस पर बात होनी चाहिए। अक्षय कुमार की एक फिल्म थी भूल भुलैया, उसका एक गाना था जिसका टाइटल ट्रैक था वो, मतलब कि तेरी आंखें भूल भुलैया बाकी सब भूल भुलैया, तेरे सपनों की गलियों में आके हरे राम हरे राम हरे कृष्णा हरे राम। उस गाने में क्या कॉस्ट्यूम पहनाया गया था अक्षय कुमार के साथ नजर आ रही बैकग्राउंड डांसर्स को क्या पहनाया गया था और किस वे में उनको दिखाया गया था? उस वक्त उस गाने को लेकर इतना बवाल क्यों नहीं मचा? अगर उस वक्त नहीं मचा, अगर इस वक्त ब्रह्मा, ये सॉरी मैं ब्रह्मास्त्र बोल गया, अगर इस वक्त बेशर्म रंग को लेकर इतना बवाल मचा है तो भैया इस गाने पर भी आवाज़ उठनी चाहिए ना, क्योंकि ये गाना अभी भी यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है। और ऐसा नहीं है कि भैया बॉलीवुड में ये अभी ही चल रहा है, इससे पहले भी कई सारे ऐसे फिल्में हम लोगों ने देखी है, ऐसे कई सारे गाने देखे हैं जिसमें ये बातें हम लोगों ने देखी है। देवानंद का गाना आपको याद है, दम मारो दम, हाँ? मिट जाए गम, बोलो सुबह शाम, हरे कृष्णा हरे राम। उस गाने का मीनिंग क्या था, क्या बताना चाह रहे थे, कौन दम मारता है? तो भैया देखिए ऐसा है कि कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जिसको देखने के बाद ऐसा लगता है कि उसे जानबूझकर खड़ा किया जा रहा है। तो भाई इस गाने के साथ में जो कंट्रोवर्सी हो रहा है, मैं उस पर ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहूँगा। हाँ, मैं बॉलीवुड के बड़े-बड़े मेकरों को ये सलाह, ये मशवरा देना चाहूँगा कि देखिए ऐसा है कि भैया जब आप कोई फिल्म बना रहे हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपके द्वारा बनाई जा रही फिल्म से किसी को नुकसान तो नहीं पहुंच रहा है। आप किसी समुदाय को, किसी धर्म को अपनी फिल्म के माध्यम से टारगेट तो नहीं कर रहे हो। और आपको ये हक किसी ने नहीं दिया है कि भैया आप अपने विचार को ज़बरदस्ती किसी के ऊपर थोपे। जब समाज उस तरह के विचार को आपके साथ शेयर करता है, अपने विचारों को शेयर करता है कि भैया हमें हमारी सभ्यता के साथ हो रहे खिलवाड़ को हमारी सभ्यता के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है उसको हम बर्दाश्त नहीं करते हैं, हमारी संस्कृति के साथ में जो खिलवाड़ हो रहा है उसके साथ हम बाजार उसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। तो भैया ऐसे कंटेंट पर बॉलीवुड के बड़े-बड़े मेकरों को खुद को बचा कर रखना चाहिए, छेड़छाड़ नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बस यही था कि भैया मुझे इस गाने में जो बुरी बात लगी थी वो इस गाने का पिक्चराइजेशन था। अब भाई इस गाने को लेकर जो भी पॉइंट ऑफ व्यू या फिर जो भी कंट्रोवर्सी हो रहा है और जो लोग कर रहे हैं, शायद उनको ये हर्ट फील हुआ होगा, उनको ऐसा लग रहा होगा कि हाँ ऐसा कुछ उनके साथ में हुआ है जिसकी वजह से उनको दुख हो रहा है। तो भाई उनकी भी भावनाओं का हमें सम्मान करना चाहिए। अब वो कहाँ तक सही है, कहाँ तक गलत है, इस बात का तो जस्टिफिकेशन तब होगा जब ये फिल्म सिनेमा घर में आएगी। अगर इस फिल्म को ऑडियंस ने अपना सपोर्ट दे दिया तो आप समझ लीजिए कि यह कंट्रोवर्सी खुद ब खुद ख़त्म है। और अगर ऑडियंस ने वाकई में इस फिल्म का बहिष्कार बस इस वजह से कर दिया कि भैया इस गाने में ये बातें हमें देखने को मिली थी जो कि हमें पसंद नहीं आया, तो इसका मतलब भैया लोग नहीं पसंद किए और ये हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बस यही था। वैसे आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि इस मुद्दे पर आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।